नमश्कार मित्रों आप सभी का बहुत बहुत सुआगत है एस्टरो मंदिर में तो आईए आज के वीडियो की सुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से कि बिरिश्चिक रासी वालों के लिए आज का दिन यानि की 28 जून 2020 का दिन कैसा बीतने वाला है आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या पड़िवरतन होगा क्या क्या बदलाब होगा तो ये साड़ी बाते जानने के लिए बीडियो को आप सुनते रहें तो मित्रों सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 28 जून 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है अस्ट में नक्छत्र है उत्तरा फालगुनी पक्ष है सुक्ल पक्ष और दिन है रभी बारे आज के दिन सुर्य उदय हो रहा है पंच बज के पचीस मिनट में और सुर्यास्त हो रहा है सात बज के बाईस मिनट में रितू है वर्षा और आज के दिन दिन काल है तेरह घंटे संताबन मिनट नौ सेकेंड का महिना है आसाध है और आज के दिन सुब समय सुरू होता है ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट एम से बारह बज के पचपन मिनट पी एम तक अशुब काल सुरू होता है पांच बज के 31 मिनट पी एम से 6 बज के 27 मिनट पी एम तक और राहु काल सुरू होता है पांच बज के 38 मिनट पी एम से 7 बज के 22 मिनट पी एम तक और दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें ताकि आज के दिन आपको कहीं कोई समस्या नहीं हो और आपका शमय बहुत ही ज्यादा बेहतर और शांदार हो सके लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके बैबाहिक जीवन के बारे में मित्रों बैबाहिक जीवन के दृष्टी कोई से आपका शमय सामान ने रहेगा न जयादा बेहतर न जयादा खराब आज के दिन अपने जीवन साथी के शाथ अपने शम्बंध को आप अच्छा और बेहतर करने का प्रयास करें आज के दिन हो सकता है आपका जीवन साथे किसी छोटी मोटी बात पर आपसे नाराज हो जाए वैसे अगर आपके कामकाज की बात करें तो कामकाज के दृष्टी कोन से आपका शमय सामान ने से थोड़ा सा नीचे रहेगा आज के दिन आपके कामकाज में आपके काड़े छित्र में आपको कोई खुसखबरी तो मिलेगी कोई सुभ समाचार तो मिलेगा और साथ में खुसखबरी की अलाबा कुछ परिशानियों का सामना भी आज के दिन आपके काड़े छित्र में आपको करना पड़ेगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध मित्रों प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय ज्यादा अच्छा नहीं रहने वाला है आज के दिन हो सकता है तो आपका लब मिट आपसे किसी वस्तू की किसी चीज की डिमांड करेगा लेकिन किसी भी कारण वस उनके डिमांड की पुर्ती आप नहीं कर पाएंगे और इस वजह से आपका प्रेमी या आपकी प्रेमी का आपसे नाराज हो जाएंगे इसके बाद है आपका पाडिवाडिक जीवन तो पाडिवाडिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बेहतर और सांदार रहेगा आज के दिन आपके घर पडिवार का माहौल बहुत जियादा बेहतर रहेगा खास तोर पर आपके घर के बच्चे आज के दिन आपके घर के माहौल को काफी जयादा शांदार बना देंगे वैसे अगर आपके शुवास्त की बात करें तो शुवास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय जयादा अच्छा नहीं रहेगा आज के दिन आपको अपने रहन सहन अपने खान पान पर पूरा ध्यान रखना होगा हो सकता है आज के दिन आपका शुआस्त ज्याद अच्छा नहीं रहे इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत सामानी है आज के दिन आप घर से बाहर जाएं और गरीब लोगों की शहायता करें आपके घर के आसपास जो गरीब हो लाचार हो बेबस हो ऐसे लोगों की आप शहायता करें आपका समय सांदर हो जाएगा और कहीं कोई समस्या कहीं कोई परिशानी नहीं होगी आज के दिन आपके लिए भाग्य साली यंक है तीन यनि कि थ्री और सुभ रंग है आपके लिए नारंगी और सुनहरा तो मित्रों इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगह सेयर कर दें ताकि आपके शंपरक में आपके जान पहचान में जो भी लोग हों वो इस वीडियो को देखें और अपने आज के दिन को अच्छा और बेहतर बना सकें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद जैसी और आम